देश में महिलाओं पर हो रहे अत्याचारों की जब बात आती है तो ऐसे कई अनगिनत केस हैं जिनमें पीड़ितों ने अपनी जान तो गंवाई, साथ ही उनके परिवार वाले सालों तक न्याय की आस में बैठे रहे। ऐसे ही एक केस के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। ये केस है 23 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे का, जहां priyadarshini mattoo नाम की एक लड़की अपनी जिंदगी संवारने में लगी हुई थी। जम्मू में अपनी स्कूलिंग और बीकॉम कंप्लीट करने के बाद priyadarshini दिल्ली यूनिवर्सिटी से एलएलबी की डिग्री लेने के लिए दिल्ली पहुंची। यहीं पर santosh kumar singh नाम के लड़के ने priyadarshini को प्रपोजल दिया, लेकिन priyadarshini ने उसे ना कह दिया। priyadarshini की ना संतोष को नागवार गुजरी और उसने priyadarshini को परेशान करना शुरू कर दिया। संतोष कॉलेज में प्रिया का सीनियर था। पास आउट होने के बाद भी प्रिया के पीछे वो बार-बार कॉलेज जाता था और उसे परेशान करता था। इस सब बातों से परेशान होकर प्रिया ने संतोष के खिलाफ कंप्लेन की और पुलिस ने प्रिया की सुरक्षा के लिए उसके साथ एक कांस्टेबल की ड्यूटी लगाई। ये कांस्टेबल थे राजेंद्र सिंह, जो priyadarshini की सुरक्षा में लगे थे। संतोष को कई बार वार्निंग दी गई, लेकिन उसने अपनी हरकतें नहीं छोड़ी। उल्टा प्रिया को फंसाने के लिए संतोष ने उसके खिलाफ झूठी कंप्लेन की कि प्रिया दो डिग्रियां एक साथ पढ़ रही है। इस शिकायत के बाद प्रिया ने सबूत दिए और कहा कि वो काफ़ी पहले एमकॉम कर चुकी है और अब एलएलबी कर रही है। 23 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को कांस्टेबल रिया के घर पहुंचने में थोड़ा लेट हो गए, तो प्रिया अपने माँ-बाप के साथ कॉलेज निकल गई, पर हेड कांस्टेबल राजेंद्र सिंह सीधा कॉलेज पहुंचे। कांस्टेबल ने कॉलेज में संतोष को देखा। इस दौरान प्रिया अपनी क्लास अटेंड कर रही थी। क्लास खत्म होने के बाद प्रिया वापस घर आई और कांस्टेबल से साढ़े पाँच बजे तक वापस आने को कहा। वहीं प्रिया के घर में खाना बनाने वाला कुक अपने दोस्त से मिलने घर से बाहर गया था। पाँच बजे वापस आया और घर के पालतू कुत्ते को घुमाने के लिए बाहर चला गया। इसी बीच संतोष वहां पहुंचा। एक बात यहाँ पर यह भी थी कि संतोष को वहां आते देख priyadarshini के पड़ोसी ने देखा था और संतोष के हाथ में उस वक्त हेलमेट भी था। साढ़े पाँच बजे जब हेड कांस्टेबल राजेंद्र प्रिया के घर पहुंचे तो उनके साथ कांस्टेबल देव कुमार भी थे। दोनों ने डोरबेल बजाई, लेकिन गेट नहीं खुला। काफी देर तक दरवाज़ा नहीं खुलने पर जब पीछे के दरवाजे से देखा तो गेट थोड़ा सा खुला हुआ था। अंदर जाकर जब चेक किया तो priyadarshini की बॉडी उसके कमरे के बेड के नीचे पड़ी हुई थी और मुंह से खून निकल रहा था। कांस्टेबल ने तुरंत ही पुलिस स्टेशन इन्फॉर्म किया। पुलिस तुरंत घटनास्थल पर पहुंची और जांच पड़ताल शुरू की गई। जांच में बॉडी के पास से कांच के कुछ टुकड़े और कुछ बाल मिले। इन्हें सबूत के तौर पर जुटा लिया गया।
प्रिया का गला हीटर के तार से घोटा गया था, जो पास में ही पड़ा मिला। उसे भी एविडेंस के तौर पर रख लिया गया। जिस वक्त ये घटना हुई उस वक्त प्रिया घर पर अकेली थी। शाम साढ़े सात बजे जब पिता चमनलाल मट्टू घर पहुंचे तो उन्हें पता पड़ा कि उनकी लाडली अब इस दुनिया में नहीं है। प्रिया की मां रागेश्वरी ने प्रिया के मर्डर का आरोप संतोष पर लगाया। साथ ही ये भी बताया कि वो प्रिया को कितना परेशान कर रहा था। संतोष पर लगाए गए आरोपों के चलते उसे पूछताछ के लिए बुलाया गया। उसके पिता कश्मीर में आईपीएस ऑफिसर थे और उनकी पोस्टिंग जल्द ही दिल्ली होने वाली थी। प्रिया के माता-पिता को ये डर था कि आईपीएस ऑफिसर के बेटे को पुलिस ढील देगी और उन्हें न्याय नहीं मिलेगा। प्रिया के घर वालों का ये डर सही साबित हुआ और जांच के दौरान कई धांधलियां की गई, सबूतों को छुपाया गया और गवाह नहीं लिए गए। रिपोर्ट में भी बदलाव कर दिए गए। रिपोर्ट में ये कह दिया गया कि रेप हुआ ही नहीं। यहाँ तक कि ये कहा गया कि संतोष की टेस्टिंग के लिए लिए गए खून को प्रिया के अंडरवियर में डाला गया है ताकि उसे फंसाया जा सके। कोर्ट के सामने झूठे सबूत पेश किए गए, बदली हुई रिपोर्ट दिखाई गई, जिसके आधार पर 1999 में जीपी थरेजा ने संतोष को बरी कर दिया। देश में इस बात को लेकर बहुत आक्रोश दिखा। लोगों ने सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किया, क्योंकि एक बार फिर एक बेटी दम तोड़ चुकी थी और उसका आरोपी खुलेआम घूम रहा था। किसी भी अपराध को तीन पहलुओं से जोड़कर देखा जाता है, मोटिव, मीन्स और अपॉर्चुनिटी। संतोष के पास प्रिया के प्यार ठुकराने का मोटिव था। बॉडी के पास से मिले हेलमेट के टुकड़े इस बात का सबूत है कि उसके पास हत्या करने का मीन था। और तीसरी चीज ये थी कि संतोष को प्रिया के घर में आते देखने वाले गवाह भी मौजूद थे। इसके बाद भी संतोष को खुलेआम छोड़ दिया गया। क्या देश की बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए जस्टिस फॉर प्रिया कैंपेन चलाया गया? सीबीआई ने हाई कोर्ट में अपील की और हाई कोर्ट ने संतोष को दोषी करार दिया। 2006 में यह साबित हुआ कि प्रिया की बॉडी से मिला सीमन भी संतोष का ही है। जांच में ये बात भी सामने आई कि पुलिस ने कुप्पू स्वामी का स्टेटमेंट भी कोर्ट तक नहीं पहुंचने दिया था, जिसने संतोष को प्रिया के घर में आते हुए देखा था, जबकि कुप्पू स्वामी पहले ही बता चुके थे कि उन्होंने संतोष को आते हुए देखा है। पुलिस ने आईपीएस पिता के दबाव में संतोष को बचाया और कोर्ट में गलत सबूत पेश किए। हाई कोर्ट ने तमाम सबूतों को देखते हुए संतोष को फांसी की सजा दी।
अपनी इस फांसी की सजा से बचने के लिए संतोष ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की और सुप्रीम कोर्ट ने फांसी पर स्टे लगा दिया। 6 अक्टूबर 2010 को सुप्रीम कोर्ट ने संतोष की फांसी को उम्र कैद में बदल दिया। प्रिया के लिए इंसाफ मांग रहे उसके माता-पिता और वो तमाम लोग जो संतोष को फांसी पर लटकते देखना चाहते थे, कोर्ट के फैसले पर बस ये कह रहे थे कि कोर्ट से ये उम्मीद नहीं थी। एक बार फिर देश की एक बेटी का अपराधी फांसी के फंदे से बच गया था।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.